करेले का रस एक चम्मच भर के, बेल के पत्ते पांच सात बेल के पत्ते, काली मिर्च पांच सात काली मिर्च उसका चूर्ण, इन सबको चने की रोटी में मिलाकर कुछ दिनों तक सेवन करें। डायबिटीज और डायबिटीज के मम्मी पापा सब गायब हो जाएंगे। ये बात एक बार और बोल रहा हूं मैं, बहुत अद्भुत है ये इलाज और इतना सरल है, इतना साधारण, इसको कोई भी कर सकता है। कितना सा उपाय, एक चम्मच करेले का रस निकाल लो, बेल की पत्तियों की चटनी बना लो और काली मिर्च का चूर्ण ले लो। इन सबको जब चने की रोटी आप बनाएं तो आटे को गूंथते समय उसमें डाल दीजिए। ये जब उसको आटा आप गूंथ रहे हो उसी समय इसको पटक दें उसमें, फिर चने उस रोटी को आप खाइए। ये डायबिटीज को खत्म करने में बहुत कामयाब है चने की रोटी। कुछ दिन गेहूं की रोटी छोड़िए, चने की रोटी खाइए, उसमें ये चीजें डालिए, करेले का रस डालिए उसमें, करेले का रस उसमें जरूर डालें, बेल की पत्तियों की चटनी टाइप की, बिल्कुल बेल के पत्तों का रस निकाल लें उसमें से, सूती कपड़े में छन के आ जाता है, वो निकाल लें और उसमें थोड़ा सा काली मिर्च का चूर्ण पाउडर बना करके ये सब चीज मिलाकर चने के आटे में पटक दें, उसको गूंथ लें। एक दो रोटी, चार रोटी, जितना भी आप खाते हैं वह रोटी आप खाइए और ये आपको बहुत फायदा देगी। ये औषधि बहुत अद्भुत है, डायबिटीज के मरीज के लिए बहुत फायदेमंद है ये। अगली बात मैं आपसे बोल रहा हूं, एक पचास ग्राम बरगद की छाल, बट बरगद की छाल एक लीटर पानी में इसको उबालें। जब एक लीटर का दो सौ ग्राम रह जाए तो उसे छान कर रोकी, चुनौती है, मधुमेह खत्म हो जाता है, खत्म बिल्कुल। करके देखो आप, मेरे दोनों कान यूं खाड़ लेना यदि फायदा ना मिल जाए तो, मेरी कनपटी पे कान रहने ही मन देना। एक बार फिर बता रहा हूं, बरगद की छाल, तने के ऊपर से खोपटा उतरता है उसको, बरगद के छाल को निकालो, एक लीटर पानी रख दो चूल्हे पर और उसमें इसको डाल दो। एक लीटर पानी दो सौ ग्राम रह जाए और सब जल जाए, फिर उस पानी को दिन में तीन बार पीजिए, तीन तीन घंटे के अंतर में, सुबह तीन घंटे के बाद, फिर फिर तीन घंटे के बाद, एक महीने ले लीजिए। एक महीने में डायबिटीज को स्थान छोड़ के भागना पड़ेगा।